दोस्तों नमस्कार आज हम आपको बताएंगे कि तवचा से दाद मिटाने का आईरवेदिक इलाज क्या है जिसके लिए आपको लहसुन की कलिया लेना होगा लहसुन की कलियों को आप बारीक पीस ले और दाद वाली जगह पर लगा ले क्योंकि लहसुन दाद खाज को ठेक करने में सक्षम है दाद वाली जगह को गुनगुने पानी से धोले साबुन का इस्तमाल बिलकुल ना करे और सूखने पर रुई से इसे साफ कर ले इसके बाद राई के बीच को बारीक पीस कर नारियल के तेल में मिला कर एक पेष्ट बना लीजे और दाद खाज वाली जगह पर लगा लीजे इसके बाद आपको दाद खाज से छुटकारा मिल जाएगा एक नीबू के रस में इमली के बीच को बारीक पीस कर दाद वाली जगहों पर लगाएं इससे तुरंत दाद ठीक हो जाता है करेली के पत्ते का रस और गुलाब जल मिला कर लगाने से दाद तुरंत मिटने में सक्षम है पोदीना रस और नीबू रस को बराबर मात्रा में मिला कर दाद ग्रसित त्वचा पर लगाने से दाद आसानी से हट जाते हैं दाद वाली जगे पर मूग दाल का पिफ्ट लगाने से भी दाग गायाब होते हैं दालचीनी पत्ता पीस कर शहद के साथ दाद वाली जगह पर लगाने से दाद तुरंथ ठीक हो जाते हैं इलोवेरा जूस को दाद वाली जगह पर हलका रगण कर छोण दें इलोवेरा दाद ठीक करने में सहायक होता है आलू छील कर रसका सेवन करें और आलू छील कर बीच से दो हिस्तों में काट दें इसके बाद अपने दाद वाली जगए पर रगड़ें इससे भी आपको फायदा मिलेगा नीमकी हरी पत्तियों के उबले पानी से नहाने पर दाद फैलता नहीं और इसके बाद आप गाय का घी का लेप कर सकते हैं इससे भी आपको लाभ मिलेगा मीठी तली भुनी चीजों सोडा पे से परहेज करें शराब बीर तंबा को गुटका इत्यादी मादक नशीली चीवों का से वन विल्कुल ना करें अनहल्दी चीजे दाद खाज को और संक्रमित करती हैं इसलिए तेल और वसा युक्त भोजन ना करें क्योरेन हेल्थदेस की रिपोर्ट सब्सक्राइब और प्रेस्ट बेल इकन फो लेटेस्ट अबडेट